दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे AEC टेस्ट के बारे में। AEC blood test क्या है और इसकी जो नॉर्मल वैल्यू है वह हमारी बॉडी में कितनी होनी चाहिए और इसके कौन-कौन से कारण हो सकते हैं बढ़ने के। स्वागत है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम AEC test से रिलेटेड सभी बातों को कवर करेंगे, तो बने रहना दोस्तों वीडियो में। दोस्तों AEC एक ब्लड टेस्ट है जिसकी हेल्प से बॉडी में WBC यानी जो सफ़ेद रक्त कोशिकाएं होती हैं उनकी संख्या को काउंट किया जाता है। इन्हीं सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को दोस्तों ईस्नोफिल कहा जाता है। अगर आपके शरीर में कोई इन्फेक्शन या कोई बीमारी होती है तो ईस्नोफिल एक्टिव हो जाती हैं और इन्हीं ईस्नोफिल की संख्या का पता लगाने के लिए ही AEC test किया जाता है। AEC की फुल फॉर्म दोस्तों absolute eosinophil count होती है। अगर आपको किसी तरह की कोई एलर्जी है तो आपके अंदर ईस्नोफिल एक्टिव हो सकती हैं और एलर्जी की वजह से आपके शरीर में कहीं पर सूजन, स्किन पर चकत्ते या निशान पड़ना और सांस फूलने जैसी समस्या हो सकती है। दोस्तों हमारा शरीर किसी ना किसी तरह से जो है ईस्नोफिल पर निर्भर होता है दोस्तों, और ईस्नोफिल हमारी बॉडी से अलग-अलग तरह के जो बैक्टीरिया हमारी बॉडी में एंट्री करने वाले होते हैं या वायरस होता है जो, उसको ख़त्म करने में ईस्नोफिल हमारी हेल्प करता है। अगर आपके अंदर कोई एलर्जिक रिएक्शन और पैरासाइटिक इन्फेक्शन या किसी ड्रग के रिएक्शन देखने को मिलते हैं तो डॉक्टर आपको दोस्तों AEC test कराने की सलाह दे सकते हैं। कई बार दोस्तों डॉक्टर इन्फेक्शन का पता लगाने के लिए AEC के साथ-साथ CBC blood test कराने की भी सलाह दे सकते हैं। दोस्तों जो AEC की normal range होती है वह हमारी बॉडी के अंदर चालीस यानी फोर्टी से लेकर चार सौ चालीस फोर हंड्रेड फोर्टी पर सेल माइक्रोलीटर तक होती है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों AEC के बढ़ने के कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। दोस्तों जानेंगे कारणों के बारे में। सबसे पहला दोस्तों, अगर किसी को अस्थमा है, सांस लेने, जिसमें सांस लेने की प्रॉब्लम आती है, उस कंडीशन में भी AEC का लेवल जो है बढ़ सकता है बॉडी में। और एलर्जिक राइनाइटिस होना, इस कंडीशन में भी जो है AEC का लेवल बढ़ सकता है। इस्नोफिलिक एसोफिजाइटिस होना दोस्तों, और किसी भी ड्रग से एलर्जी होना, ये भी कारण हो सकता है AEC के बढ़ने का। और क्रोनिक साइनेसाइटिस होना दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों इस्नोफिलिक निमोनिया होना, ये कई सारे कारण हो सकते हैं दोस्तों दोस्तों बॉडी में AEC के लेवल बढ़ने के। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर किसी के शरीर के अंदर या किसी का AEC का लेवल बढ़ा हुआ है तो कौन-कौन से उपाय कर सकते हैं या सावधानियां बरत सकते हैं। दोस्तों अधिक से अधिक पानी पिएं, जिससे शरीर हाइड्रेट रहेगा और शरीर में टॉक्सिन जमा नहीं होगा। और अगर हो सके दोस्तों एक गिलास पानी के अंदर एक चम्मच मेथी को उबालकर इसका सेवन करें। और एक गिलास पानी में दोस्तों एक चम्मच प्याज का रस मिला के भी आप इसका सेवन कर सकते हैं, ये भी बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है दोस्तों। और जो फल और सब्जियों का अगर आप सेवन करते हो तो उनको धोकर इस्तेमाल करें दोस्तों। जंक फूड खाने से परहेज करें। और सबसे ख़ास बात दोस्तों, अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें अगर इस तरह के कोई भी लक्षण आपको, कोई एलर्जिक या ड्रग एलर्जिक कोई भी इस तरह के कोई लक्षण दिखाई अगर आपकी बॉडी में देखने को मिलते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें दोस्तों और इसका ट्रीटमेंट लें। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।